माता दी भक्तजनों, कैसे हैं आप सब? आप सभी पर माता रानी की कृपा बनी रहे। चलिए एक सुनते हैं एक और मनोरंजक और रोचक कहानी श्री कृष्ण और राधा जी से जुड़ी हुई। क्यों कहा राधा जी ने कृष्ण को कि कान्हा तुम बदल गए हो, तुम अब कान्हा नहीं रहे। क्यों कहा राधा जी ने ऐसा? वृंदावन से मथुरा जाने के बाद श्री कृष्ण फिर कभी भी वृंदावन वापस नहीं लौटे थे। केवल दो बार वह राधा जी से मिले थे, एक बार कुरुक्षेत्र में और दूसरी बार उस मुसल घटना के पहले, जब शराब पीकर आपस में यादव यदुवंशी लड़ते हुए मारे गए थे। प्रभास क्षेत्र यादवों का एक बहुत ही पवित्र स्थल था और यहाँ का शिवलिंग भी जो सोमनाथ का है वो प्रभास क्षेत्र में ही है और इस मंदिर का सुसज्जितकरण भी श्री कृष्ण ने ही कराया था और इसके उत्तर में प्रभास का विस्तृत भाग है। इसी स्थान पर मैदान से थोड़ी दूर पर बहेलिए ने श्री कृष्ण के पैर में बाण मारा था। यहाँ हर वर्ष पर पूजा समारोह होता था जिसमें यादव गणतंत्र के सभी लोग आबाल वृद्ध भाग लेते थे। गोलोक जाने से पहले एक बार श्री कृष्ण ने समस्त ब्रजवासियों को प्रभास तीर्थ में मिलने के लिए बुलाया था। वृंदावन से जाने के बाद राधा कृष्ण की यही दूसरी और अंतिम भेंट थी। रुक्मणी भी आई थी। इसके बाद जब राधा और श्री कृष्ण का सामना हुआ तो मिलते ही राधा ने श्री कृष्ण से कहा, कहो कृष्ण कैसे हो? कृष्ण हतप्रभ रह गए। अचकाते हुए उन्होंने कहा कि क्या कहती हो राधा, मैं तुम्हारे लिए कृष्ण कब से हो गया? मैं तो अभी तुम्हारे लिए कान्हा ही हूँ। राधा ने कहा कि नहीं कृष्ण, अब तुम कान्हा नहीं रहे, तुम बदल गए हो। क्या बदलाव आ गया है मुझ में? श्री कृष्ण ने पूछा। राधा बोली, कोई एक हो तब तो बताऊं। अगर तुम श्याम होते सुदामा के पास तुम जाते, सुदामा को तुम्हारे पास नहीं आना पड़ता। तुम बनमाली थे, तुम्हारे गले में बनमाला शोभती थी, शायद तुम्हें नहीं मालूम होगा। तुम्हारे लिए माला बनाने के लिए मैं और मेरी सखियां ललिता, विशाखा, अनुराधा, कुसुम, शैव्या आदि वृंदावन के सात वनों से फूल चुनती थीं। कितनी बार बाहों में खरोचें आई, ओढ़नियाँ फट जाती थी, घर पर मार पड़ती थी, पर जब तुम वही बनमाला पहनकर हंसते थे तो आत्मा तृप्त हो जाती थी। लगता था कि लोक परलोक दोनों बन गए। आज तुम्हारे गले में वह बनमाला कहाँ गई? आज तुम्हारे गले में हीरे जवाहरात जड़ित सोने की माला है। जिन हाथों में मुरली शोभायमान होती थी उन हाथों में सुदर्शन चक्र आ गया है।
जब तुम मुरली बजाते थे तो मनुष्य क्या पशु पक्षी भी सुनने के लिए जुट जाते थे। आज उन्हीं हाथों से संहार कर रहे हो। लोग कहते हैं कि तुम भगवान हो, और ऐसा तुमने भी गीता में कहा कि तुम परम ब्रह्म हो, तुम ब्रह्म हो, पर मैंने तो तुम्हें ब्रह्म माना ही नहीं। तुम तो मेरे नंद के लाल मुरलीधर श्याम थे। एक सामान्य ग्वाला, तुम्हारे इस रूप का तो पता ही नहीं था। तुमने उद्धव को भेजा था हमें निर्गुण मान बताने के लिए, ज्ञान बताने के लिए। उद्धव ने तो बताया ही होगा कि हमारा प्रेम क्या है और उनकी क्या गति है। कृष्ण सुनते रहे और तब कहा, लेकिन मैं तो तुम्हें अब भी याद करता हूँ। तुम्हारी याद आती है तो आंखों से आंसू निकलते हैं। राधा बोली, लेकिन मैं तो तुम्हें कभी याद नहीं करती। याद तो उसको किया जाता है जो कहीं दूर चला गया हो। तुम तो कभी मेरे हृदय से गए ही नहीं थे जो याद करना पड़ता। रही मेरे न रोने की बात तो कान्हा, मैं इसलिए नहीं रोई क्योंकि मेरी आंखों में तुम बसे हो और कहीं आंसुओं के साथ तुम निकल न जाओ, इसीलिए मैं कभी नहीं रोई। भक्त का भाव देखकर भगवान विह्वल हो गए। बोले, राधा तुम जीती, मैं हारा। राधा ने कहा, याद रखना कृष्ण, मेरे बिना तुम अधूरे रहोगे। संसार में जहाँ भी तुम्हारी पूजा होगी मैं साथ रहूंगी, सिर्फ एक को छोड़कर, यानी कि जगन्नाथ जी, जहाँ कोई ऐसा मंदिर नहीं होगा जहाँ मैं तुम्हारे साथ नहीं होंगी। हमेशा तुम्हारे नाम के पहले मेरा नाम लिया जाएगा, ठीक उसी प्रकार जैसे पूर्व में प्रभु श्री राम के पहले माँ सीता का नाम आता है। भगवान श्री कृष्ण ने एवं अस्तु कहा और एक अंतिम बात कही कि राधा, जब इस जीवन में मेरी तुम्हारी भेंट नहीं होगी, पर मैं तुम्हें कुछ देना चाहता हूँ, जो भी इच्छा हो मांग लो। राधा ने कहा, कन्हैया, मुझे तो सब कुछ मिल चुका है और कुछ नहीं चाहिए। मेरा तुम्हारा प्यार अमर रहे। जब तक इस धराधाम पर एक भी प्राणी जीवित रहे, मुझे तुम्हारे साथ याद करता रहे। परंतु कहते ही हो तो एक बार वही मुरली की तान फिर से सुना दो। भगवान भक्त की शिक्षा को टाल न सके, जबकि सर्वज्ञ सर्वशक्तिमान कृष्ण इसके भयानक परिणाम को जानते थे। फिर भी उन्होंने बहुत दिनों से संजो कर रखी हुई बांसुरी निकाली और एक अद्भुत अविस्मरणीय तान छेड़ दिया। सारा संसार तरंगित हो उठा। यद्यपि श्री कृष्ण ने अनेकों बार मुरली बजाया था, पर यह तान विलक्षण थी, अद्भुत शांति थी और हृदय के तार को झंकृत करने वाली थी। ऐसी धुन न तो कभी बजी थी और न ही कभी बजेगी। सुध बुध खोकर राधा बंशी की धुन सुनती हुई श्री कृष्ण में ही समा गई। जय श्री कृष्ण। राधे राधे। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। धन्यवाद दोस्तों।